मध्य प्रदेश में बहुत कम ऐसे मंत्री हैं जो अपने नवाचार के लिए जाने जाते हैं। उन्हीं में से हैं विश्वास सारंग, जो कि सहकारिता मंत्री हैं। अपने विभाग को कैशलेस व्यवस्था के तहत किस तरह से उन्होंने ढाला है, उन्हीं से बातचीत करेंगे। विश्वास जी, कैशलेस व्यवस्था को आपने अपने विभाग में किस तरह से इसको यूज किया है?
देखिए, प्रधानमंत्री जी और मुख्यमंत्री जी का जो निर्णय है कि हिंदुस्तान की और मध्य प्रदेश की आर्थिक व्यवस्था कैशलेस हो, और उसको लेकर हमने पहले फेज में तो एक राज्य स्तरीय कार्यशाला की, नीचे तक के अधिकारियों को बुलाकर हमने कार्यशाला के माध्यम से हम क्या चाहते हैं, कैशलेस कैसा हो, इस पर बातचीत की। और इस कार्यशाला की श्रृंखला को हम नीचे तक लेके जाएंगे, हमारी पैक्स सोसाइटी तक हम लेके जाएंगे। पर केवल कैशलेस कार्यशाला या कैशलेस की बात करने से काम नहीं चलेगा। हमने ये निर्णय दिया है कि हमारे अपेक्स बैंक और हमारे सभी सहकारी बैंक कैशलेस को लेकर केवल बात करेंगे ऐसा नहीं है, बल्कि कुछ काम भी करेंगे। और उसलिए हमने एक बहुत बड़ा निर्णय लिया, शायद देश में मुझे लगता है अकेला अपना निर्णय होगा कि अब कोई भी व्यक्ति अपेक्स बैंक में या सहकारी बैंक में जाएगा, वो ड्राफ्ट बनाएगा, उसको उसका शुल्क नहीं लगेगा। वो बैंकर्स चेक बनाएगा, उसको उसका शुल्क नहीं लगेगा। R T G S, N E F T और ऐसे जो भी विधा आज हम उपयोग कर रहे हैं कैशलेस के लिए, उन सबके शुल्क हमने हटा दिए हैं। और ये मुझे लगता है कैशलेस ट्रांजैक्शन को बढ़ावा देने के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण बड़ा निर्णय है। ये हमने निर्णय लिया है और इसके माध्यम से हमें लगता है कि लोगों को कैशलेस की तरफ जाने में ज्यादा आकर्षण रहेगा।
ये व्यवस्थाएं काफ़ी अच्छी होती है, लेकिन उसको प्रोफेशनल तरीके से एग्जीक्यूशन जो होता है वो नहीं हो पाता है। जो प्राइवेट बैंक्स में हम देखते हैं कि काफ़ी लर्नेड स्टाफ रहता है, उसको लेकर आप क्या कुछ कर रहे हैं?
देखिए, हमने इस बात को लेकर गंभीरता के साथ काम किया। पहले तो हमने हमारे जो बैंक हैं, सभी सहकारी बैंकों में एक एक पालक अधिकारी लगाए, बहुत सीनियर, जिनको पच्चीस पच्चीस साल हो गए विभाग में काम करते हुए, उनको पालक अधिकारी के रूप में नियुक्त किया। वो पूरी की पूरी बैंकिंग प्रक्रिया को ठीक करने में लगे। और अभी हमने और निर्णय लिया है, हमारे विभाग में कुछ नए ए आर आ रहे हैं जो पी एच सी से अभी सिलेक्ट हैं, या यंगस्टर हैं, यंगस्टर्स हैं। उसमें हमने ये निर्णय लिया है कि उन हम जो अधिकारी हैं उनको भी हम बैंकिंग की और ज़्यादा विधा सिखाने के लिए अलग से ट्रेनिंग कराएंगे। और हर बैंक में, हमारे अड़तीस बैंक हैं, हम ये सुनिश्चित करेंगे कि उन जिलों में हमारे ये नए ए आर जो कि नए हैं, जो यूथ, जिनका जो यंगस्टर्स हैं, जिनको हम नए ढंग से ढाल सकते हैं, इस पूरी प्रक्रिया को वो देखें। और हमने ये भी निर्णय लिया है कि बैंकिंग सेक्टर को और स्ट्रांग करने के लिए हम कहीं से अच्छी या तो रिजर्व बैंक से हम बात करेंगे, हम कुछ कंसल्टेंसी भी लेंगे जिससे हम ये पूरी प्रक्रिया को और अच्छे से चला सकें।
okay, तो क्या समझा जाए कि सहकारी बैंक मध्य प्रदेश के अब कमर्शियल बैंक्स को टक्कर दे सकेंगे?
नहीं, वैसे भी देखिए, हमारी और कमर्शियल बैंक की कहीं कोई तुलना नहीं है। हम जो काम करते हैं वो कमर्शियल बैंक कभी नहीं कर सकते। हम तो किसानों के बीच में, गरीब के बीच में जाते हैं। हमारा मॉड्यूल कमर्शियल मॉड्यूल नहीं है, वो तो केवल कोई टाई पहन ले और दफ्तर में बहुत अच्छा रंग करवा ले और ब्रांड बहुत अच्छी बना ले, उससे आप कंपैरिजन नहीं कर सकते। आज भी सहकारी बैंक जीरो परसेंट पर किसानों को ऋण तो हम ही देते हैं, बीज और खाद तो हम ही उपलब्ध कराते हैं, किसानों को कृषि उपकरण के लिए लोन तो हम ही देते हैं। कमर्शियल बैंक तो अपना कमर्शियल मॉड्यूल देखता है, हम कमर्शियल मॉड्यूल नहीं देखते, इसलिए उनसे कोई कंपेरिजन नहीं का। हम भी आ, हम आज भी उनसे बहुत ऊपर है, हमारी और उनकी कोई तुलना नहीं है।
सहकारी संस्थाओं को लेकर आपने शुरुआत में काफी सख्त कदम उठाए, काफी घोषणा भी काफी करी, एक बड़ी कार्रवाई की उम्मीद यहाँ पर जगी थी, लगता नहीं कि कहीं उसमें कार्रवाई में देरी हो रही है?
नहीं, हाउसिंग सोसाइटी को लेकर आप बात कर रहे हैं।
जी
हाउसिंग सोसाइटी को लेकर हमने बहुत तेजी से काम किया है। आ, सभी बातें मीडिया तक पहुंचे ये जरूरी नहीं रहता। इस बात को लेकर मैंने भोपाल, इंदौर और जबलपुर खासकर अधिकारियों की चार बार बैठकें की हैं, जिसको हमने बहुत पब्लिसिटी नहीं दी। और हमने ये निश्चय किया है कि अगले दो महीने में हम सहकार जो भी हमारे हाउसिंग सोसाइटीज है उसको लेकर बहुत सख्त कार्रवाई करेंगे, और वो दो स्तर पर होगी। पहला स्तर तो हमारा पहला लक्ष्य तो होगा कि सभी सहकार जो लोग दोषी हैं उनको उन पर कार्रवाई करें, और उससे ज़्यादा ज़रूरी यह है कि जो पीड़ित है, जिनको प्लॉट नहीं मिला, उनको प्लॉट मिल सके। अभी तक ऐसी बात नहीं है और हमने उसमें निर्णय लिया है कि अब सहकारिता विभाग हाउसिंग सोसाइटीज के के मामले में एज होल हाउसिंग सोसाइटी पर काम नहीं करेगा, इंडिविजुअल प्लॉट पर काम करेगा, जिसकी जो हो सकता है एक हाउसिंग सोसाइटी में बीस शिकायत हो, अभी तक एक एक तरह से उस पर काम होती थी, अब हम उस सोसाइटी के खिलाफ बीस स्तर पर कार्रवाई करेंगे। हर प्लॉट का, हर व्यक्ति का, हर पीड़ित की अलग फाइल होगी और उस पर उसको क्या रियायत मिलनी चाहिए उस पर हम काम करेंगे।
विश्वास जी, खेल खेलने वाले काफी रसूखदार हैं।
देखिए, रसूखदार यदि होंगे पर सरकार के आगे कोई नहीं, सरकार सख्त होगी तो अच्छे अच्छे रसूखदार को ठीक करेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया विश्वास सारंग जी। कहीं ना कहीं बहुत ही सख्त यहाँ पर लहजे में विश्वास सारंग ने साबित कर दिया है कि किसी भी तरह की कोई कार्रवाई होगी वो कार्रवाई करने से झिझकेंगे नहीं, लेकिन एक कैशलेस व्यवस्था निश्चित तौर पर एक बड़ा अच्छा कदम यहाँ पर उठाया गया है और सहकारी बैंक मध्य प्रदेश के तमाम कैशलेस व्यवस्था के तहत यहाँ पर किसानों को, गरीबों को और जरूरतमंदों तक यहाँ पर तमाम अवसर मुहैया करा रहे हैं। कैमरामैन इकबाल के साथ आशुतोष, indiafirst, भोपाल।